ड्रामे की स्टार्टिंग हमारी इस कहानी की हीरोइन जिया के साथ होती है, जो कि अभी एक ब्लाइंड डेट के लिए आई हुई थी। उसका ब्लाइंड डेट उसके सामने कंडीशन रखता है कि वो उसे शादी करेगा और बदले में वो उसे बच्चा देगी और उसे सिर्फ लड़का चाहिए। वो उसे यह भी कहता है कि उसे उसकी सारी बातें सुननी पड़ेगी और वो उसके लाइफ में इंटरफेयर भी नहीं कर सकती। जिया इसकी सारी कंडीशन सुनकर बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो रही होती है। तभी हम देखते हैं कि यही दूसरी टेबल पर एक और लड़की ब्लाइंड डेट के लिए आई हुई थी और उसकी ब्लाइंड डेट की जगह उसकी मोम यहाँ पे आई होती है और ये लड़की अपने ब्लाइंड डेट की मोम को चिल्ला रही होती है कि तुम्हारा बेटा तीस साल का हो चुका है और वो कमाता भी सिर्फ चार हजार है, ऐसे बंदे से कौन शादी करेगा। यह अभी यहाँ पे अपने ब्लाइंड डेट को चिल्ला रही होती है और वो इस लड़की की सारी बातें सुन लेती है और वो इससे कहती है कि तुम हटो, ये ब्लाइंड डेट मैं ले रही हूँ। यह सुनकर जिया का ब्लाइंड डेट उसे गुस्सा हो जाता है और उससे पूछता है कि क्या सच में तुम मुझे छोड़ के किसी और को ट्रीट करने का सोच रही हो। तो जिया इस लड़की से कहती है कि देखो, इसकी सैलरी तुम्हारे लिए बहुत ही ज्यादा है और तुम दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच हो। ऐसा बोलकर ये इन दोनों का हाथ मिला रही होती है। ये सुनकर वो आंटी भी हंसने लग जाती है और फिर ये दोनों यहाँ से चले जाते हैं। और फिर ये लेडी जिया से कहती है कि आज के जमाने में तुम जैसी लड़की मिलना बहुत ही मुश्किल है, बस तुम थोड़ा वेट करो, मैं अभी अपने बेटे को यहाँ पे बुला रही हूँ। दूसरी तरफ हम इस ड्रामे के हीरो को देखते हैं जिसका नाम सन है। अभी वो अपनी कंपनी में मीटिंग अटेंड कर रहा होता है कि तभी उसकी मॉम की कॉल आती है। वो उससे कहती है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए अभी इसी वक्त मुझसे मिलने आओ। फिर सन कॉल रखते ही अपनी मीटिंग सस्पेंड करके अपनी मॉम से मिलने के लिए निकलता है। फिर सन की मॉम उसे कॉल करने के बाद यहाँ जिया को बताने लगती है कि मेरा बेटा सिर्फ एज में बड़ा है, लेकिन वो दिखने में बहुत ही यंग है और बहुत ही हैंडसम भी, वो टोल है और साथ ही साथ उसके एट पैक्स भी है, तुम्हें वो बहुत ही अच्छा लगेगा। जिया सन की मॉम की बातें सुन रही होती है कि तभी उसे किसी का कॉल आ जाता है। वो साइड में अपना कॉल रिसीव करने आती है। उसे उसकी मॉम का कॉल आया होता है और वो किसी रिच ओल्ड मैन के साथ उसे शादी करने के लिए कह रही होती है। पर जिया अपनी मॉम को मना करते हुए कहती है कि मैं ये शादी नहीं करूंगी क्योंकि मैंने पहले ही किसी से शादी कर ली। तभी यहाँ पर सन भी पहुंच जाता है और वह अपनी मॉम से पूछता है कि आपको क्या हुआ। उसकी मॉम कहती है कि देखो मैंने तुम्हारे लिए कितनी अच्छी लड़की ढूंढी है। फिर कॉल रखते ही जिया इस बारे में सोचती है कि उसे जल्द से जल्द किसी को ढूंढना होगा शादी करने के लिए। तभी सन की मॉम जिया को बताने लगती है कि देखो यह मेरा बेटा है, क्या तुम इससे शादी करोगी। तो जिया सोचती है कि यह बंदा हैंडसम है और कम से कम उस ओल्ड मैन से शादी करने से तो इससे शादी करना बेहतर होगा। वो सेन की मॉम को हाँ कह देती है। तो सेन की मॉम बड़ी खुश हो जाती है और कहती है कि तुम दोनों इस बार आकर अपना मैरिज सर्टिफिकेट ले लो और फिर इसके बाद से तुम दोनों को साथ में रहना होगा। यह देखकर सन बहुत ही शौक हो जाता है और वो सोचता है कि गोल्ड डिगर लड़की कितनी चालाक है कि इसने मेरी मोम का अप्रूवल ले लिया। वो तुरंत ही अपनी मोम से कहता है कि मोम आप मजाक मत करो, मैं कोई शादी नहीं करूंगा। तो इसकी मोम भी बीमार होने की एक्टिंग करने लगती है और कहती है कि तुम भूल गए, डॉक्टर ने कहा था कि मेरा तुम्हें ध्यान रखना है। तो सन मान जाता है कि ठीक है मोम मैं शादी कर लूंगा। फिर इसके बाद जिया और सन कोर्ट जाकर अपना मैरिज सर्टिफिकेट लेकर बाहर निकलते हैं और जिया सोचती है कि उसे यकीन नहीं आ रहा है कि उसने उस बंदे से शादी कर ली जिसे वो अभी मिली थी। फिर वो इसे कहने लगती है कि अब मैं तुम्हारी वाइफ हूँ तो तुम्हें मुझे अपना सैलरी कार्ड देना चाहिए। सन सोचता है कि अभी भी शादी हुई और अभी से उसे पैसा मांग रही है, मैंने सही सोचा था कि ये लड़की गोल्ड डिगर है। फिर वो इसे कह देता है कि मेरे पास कोई सैलरी कार्ड नहीं है। तो ये सुनकर जिया कहती है कि आखिर ऐसा कैसे, तुम्हारी कंपनी तो कितनी बेकार है। फिर वो इसे अपना कार्ड देती है और कहती है कि ये मेरा सैलरी कार्ड है, तुम इसे अपने पास रखो, मैं महीने का आठ हजार कमाती हूँ और ये हम दोनों के गुजारे के लिए काफी है। ये देखकर सर सोचता है कि मैं इतनी बड़ी कंपनी का प्रेसिडेंट हूँ, दो बिलियन तो मेरी अर्निंग है और ये लड़की कितनी बोल्ड है जो मुझे सिर्फ कुछ हजारों का कार्ड देखकर मुझे सपोर्ट करना चाहती है। फिर जिया सन से कहती है कि अब हमें मैरिज सर्टिफिकेट तो ले लिया, तो अब हम घर चलेंगे ना। तो सन भी शौक होकर पूछता है कि क्या घर? तो जिया कहती है कि अब हमारी शादी हो गई है तो मैं तुम्हारे घर पे रहूंगी, तो ये नॉर्मल चीज है ना, क्योंकि देखो मेरे पास खुद का घर नहीं है और वैसे तुम्हारी मोम ने भी तो बोल दिया था ना कि हमारी शादी के बाद हम दोनों को साथ में ही रहना पड़ेगा। फिर सन भी इसके लिए हाँ कह देता है और कहता है कि ठीक है चलो। इसके बाद वो इसे एक जगह पर लाता है और घर ढूंढते हुए इसे काफी सारी जगह घुमा देता है। ये कहती है कि क्या तुम्हें अपना खुद का घर याद नहीं है? तो सैन जल्दी से अपने असिस्टेंट को मैसेज करके पूछता है कि उसने कहाँ पर घर खरीदा है। उसका असिस्टेंट पहले ही अपने स्टाफ से यहाँ पर सिक्योरिटी चेकिंग करवा रहा होता है। सन जैसे जिया को यहाँ पर लेकर पहुँचता है तो वो अपने असिस्टेंट और गार्ड्स को देखकर शौक हो जाता है। जिया उसे पूछने लगती है कि आखिर ये लोग कौन है? तो सन जल्दी से बहाना करते बताता है कि ये सब क्लीनिंग स्टाफ है, मैंने इन्हें घर क्लीनिंग करने के लिए बुलाया है। फिर सभी सन का साथ देते हुए यही करने लगते हैं। जिया कहने लगती है कि ये क्लीनिंग करवाना तो बहुत ही महंगा होगा ना, तो तुम कैसे अफोर्ड करते हो? तो सन बहाना बना लेता है कि अरे बहुत ही सस्ता है, सिर्फ फिफ्टी एट में। तो जिया कहती है कि फिर तो यह काम मुझे दे दो, मैं पूरी घर की क्लीनिंग भी कर दूंगी और तुम फिफ्टी एट मुझे दे देना। फिर सन का असिस्टेंट और सारे गार्ड यहाँ से चले जाते हैं और सन जिया को मैरिज कॉन्ट्रैक्ट दिखाते हुए वो बताने लगता है कि इन दोनों के बीच में सिर्फ कोहेबिटेशन वाला रिलेशनशिप होगा, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं। जिया सोचती है क्या अच्छा ही है, मैं वैसे भी अपने contract marriage वाले पार्टनर के साथ ऐसा कुछ नहीं करना चाहती हूँ। फिर सन उसे सारे रूल वगैरह समझा देता है। साथ में हम देखते हैं कि जिया शावर ले रही होती है और तभी लाइट चली जाती है तो वो जोर से चिल्लाती है की आवाज सुनकर सन जल्दी से उसे देखने के लिए बाथरूम पहुंच जाता है और दोनों ही बहुत ही ज्यादा शाई हो जाते हैं क्योंकि जिया ने टॉवल भी नहीं ली थी। फिर ये दोनों बाथरूम से बाहर आने के बाद काफी ज्यादा एक दूसरे से शर्मा रहे होते हैं और फिर अलग अलग बहाने करने के बाद जिया जल्दी से अपने रूम में भाग जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग जिया तैयार होकर अपनी ड्रेस की जिप लगा रही होती है। तभी सन यहाँ पर आकर उसकी जिप चढ़ाने में हेल्प करता है। तभी इतने में यहाँ पर सन की मोम आकर उसे पीछे से ढकेल कर जिया की क्लोज कर देती है। दोनों ही बहुत ही शौक हो जाते हैं और सन अपनी मोम से पूछता है कि आप यहाँ पर क्यों आई हो? तो सन की मोम कहती है कि मैं देखने आई थी कि आज तुम दोनों का शादी का पहला दिन है, तुम दोनों की लाइफ कैसी चल रही है। सन की मोम अपना ब्रेसलेट निकाल कर जिया को देने लगती है और कहती है कि यह हमारा खानदानी ब्रेसलेट है और अब से तुम्हारा है। सन सोचने लग जाता है कि मोम ये क्या कर रही है, इस गोल्ड डिगर लड़की को पूरे सौ मिलियन का ब्रेसलेट दे रही है। जिया सन की मोम को मना करती है कि मैं इतना महंगा ब्रेसलेट नहीं ले सकती हूँ, पर सन की मोम इसे फोर्स करती है कि तुम्हें यह लेना होगा और मैं साथ ही साथ तुम्हें दो विला भी देने वाली हूँ और मैंने तो उसके कॉन्ट्रैक्ट भी अपने साथ लेकर आई हूँ। वो अपने पर्स में से निकालने लगती है तो सन जल्दी से अपनी मोम को रोकता है और जिया से कहता है कि तुम किचन जाओ, मेरी मोम के लिए चाय बना के लाओ। और फिर सन अपनी मोम को सोफे पे बैठने के लिए कहता है। यहाँ पर सन की मोम पूरे घर का नजारा देखते हुए सोचती है कि मैंने बस इसके लिए एक अच्छी लड़की ढूंढने के लिए गरीब बनने का बोली थी, पर इसने तो मेरी डॉटर इन लॉ को सच में इतनी गरीब वाले घर में ले आया। तभी यहाँ पर सन की मोम को इन दोनों का मैरिज कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है और वो इसके रूल्स वगैरह पढ़ लेती है, जिसमें लिखा होता है कि वो लोग सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट रिलेशन में है और उन लोगों के बीच में सच में कोई हस्बैंड वाइफ वाला रिलेशन नहीं होगा। सब पढ़ने के बाद सन की मोम असिस्टेंट को कॉल करके अरेंजमेंट करने का कहती है। यहाँ सन किचन में आता है तो जिया उससे कहने लगती है कि यह ब्रेसलेट बहुत ही महंगा होगा ना, तो ये कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, बल्कि ये बहुत ही सस्ता है। यह कहती है कि तुम्हारी मोम जो विलास देने की बात कर रही थी, तो ये कहता है कि वो मेरी मोम मजाक कर रही थी, हमारे पास तो घर लेने के पैसे नहीं है, तो विला लेने के पैसे कहाँ से आएंगे। यह कहती है कि लेकिन तुम्हारी मोम के कपड़े देखकर लग रहा था कि वो बहुत ही रिच है। तो सन कहता है कि मेरी मोम ने जो कपड़े और ज्वेलरी पहनी थी वो सभी फेक है, उन्हें रिच ब्रांड की कॉपी वाली चीजें पहनना बहुत ही पसंद है और अमीर दिखने का शौक है। वो वेबसाइट का नाम बताते हुए कहते हैं कि यहीं से मेरी मोम ने सारे फेक ड्रेस और ज्वेलरीज खरीदी है। जिया तो खुश होकर कहती है कि कितना बड़ा कोइंसिडेंस है, मैं भी वहीं से शॉपिंग करती हूँ, तो मुझे अपनी मोम की आईडी बताना। तो सेन उसे हाँ कह देता है और सोचता है कि बाद में मैं अपनी मोम की फेक आईडी बना लूंगा। फिर ये दोनों मोम के पास आकर बैठते हैं और मोम इन्हें बताती है कि मैं तुम लोगों के लिए ब्रेकफास्ट लाई हूँ, जल्दी से इसे टेस्ट करो। दोनों ये सूप पी लेते हैं और सन की मोम बहुत ही खुश हो जाती है और सोचती है कि अब मैं देखती हूँ कि ये दोनों अपने आप को कैसे रोक पाएंगे। फिर वो इन दोनों को बाय बोलकर यहाँ से चली जाती है। सन की मोम जाते ही वो सूप में जो मेडिसिन होती है उसकी वजह से दोनों को ही नशा चढ़ने लगता है और फिर ये लोग किस करने लगते हैं। फिर इसके बाद जब जिया को होश आता है तो वो सोचती है कि आखिर मैं दिन के उजाले में ऐसी चीजें कैसे कर सकती हूँ। वो टाइम देखती है कि वो ऑफिस के लिए भी लेट हो रही है, इसलिए वो जल्दी से अपने आप को ब्लैंकेट से कवर करते हुए जाने लगती है।
और जाते हुए वो उसे टॉवल से कवर करके चली जाती है। इसके बाद सन की नींद खुलती है तो उसे उसकी मोम का कॉल आता है। सन कहता है कि मोम, मैं जानता हूँ कि जो है उसके पीछे आपका हाथ है। उसकी मोम कहती है कि ऑफकोर्स मेरा ही हाथ है, तुम मेरा क्या कर लोगे, देखो मुझे जिया बहुत ही पसंद है और तुम्हें अब उस लड़की के लिए रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। सन भी हाँ कहकर अपनी मोम का कॉल कट करता है। तभी यहाँ पर सन से मिलने उसका असिस्टेंट आया होता है और वो सन को ऐसे देखकर काफी शौक होता है और जल्दी से बाहर चला जाता है। दूसरी तरफ जिया यहाँ कंपनी में सुपरवाइजर से छुपते हुए अपनी सीट के पास जा रही होती है। तभी सुपरवाइजर इसे देखकर चिल्लाने लगता है। वो कहता है कि आज न्यू प्रेसिडेंट के आने का फर्स्ट डे है और हमारी इतनी इम्पोर्टेंट मीटिंग होने वाली है, फिर भी तुम आज के दिन लेट हो गई। जिया उसे सॉरी कहती है और फिर वह इसे कुछ पार्सल लाने का काम दे देता है। यह जैसे ही सारे बॉक्स को उठाकर लिफ्ट में जाने लगती है तभी लिफ्ट भरी हुई थी, इसलिए उसे अंदर जाने नहीं मिलता। वो यहाँ पर दूसरी लिफ्ट का बटन प्रेस कर देती है। तभी एम्प्लॉय उसे बताते हैं कि ये सीईओ की लिफ्ट है। जैसे ही लिफ्ट ओपन होती है तभी यहाँ पर लिफ्ट में इनको दिखाया जाता है। यह शॉक हो जाती है। फिर वो उसके पास जाकर उसे पूछने लगती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, क्या तुम कंपनी के शेयर होल्डर हो या फिर सीईओ के असिस्टेंट, या फिर ऐसा तो नहीं कि तुम ही सीईओ हो। तो सन जल्दी से बहाना बनाकर इसे कहता है कि मैं लिफ्ट रिपेयर करने वाला हूँ और मैं रोज लिफ्ट चेक करने आता हूँ क्योंकि ये सीईओ की लिफ्ट है। ऐसा बोल के ये सोचता है कि ये बहाना अच्छा है, ऐसे ये मुझे रोज लिफ्ट में देखेगी तो शक नहीं करेगी। फिर दोनों ही सुबह के बारे में सोचते हुए बहुत ही शाय होने लगते हैं। जिया सन से कहती है कि तुम फिक्र मत करो, अगली बार मैं ध्यान रखूंगी और अपने आप को कंट्रोल करूंगी और ऐसा वापस नहीं होगा। सन वही चीजें याद करते हुए सोचता है कि हमें वैसे भी ड्रग दिया हुआ था, लेकिन अब मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मुझे इसके लिए फीलिंग है। तभी जिया देखती है कि ट्वेंटी फ्लोर आने वाला है। यह देखकर वो डर रही होती है क्योंकि उसे फ्लोर पर सीईओ का ऑफिस है। जैसे लिफ्ट ओपन होती है तो जिया भी जल्दी से निकलने की कोशिश करती है और वो बॉक्स के साथ नीचे गिर जाती है। तभी यहाँ पर सन जिया का हाथ पकड़ के उसे पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों बोला कि नेक्स्ट टाइम तुम कभी ऐसा नहीं होने दोगी। तभी असिस्टेंट इन दोनों को ही देख रहा होता है तो सन जल्दी से अपने असिस्टेंट को देखकर उसे कहता है कि मैंने लिफ्ट रिपेयर कर दिया है। फिर असिस्टेंट भी उसका एक्टिंग में साथ देते हुए कहता है कि हाँ तुमने अच्छा काम किया। तभी जी यहाँ पर असिस्टेंट से कहने लगती है कि सॉरी मैं कंपनी की नई एम्प्लॉई हूँ और मैंने गलती से गलत बटन प्रेस कर दी और प्रेसिडेंट के ऑफिस के फ्लोर पर आ गई, इसलिए प्लीज आप मुझे चिल्लाना मत, मैं अभी यहाँ से जा रही हूँ। पर फिर यहाँ से जाते हुए जिया असिस्टेंट से एक रिक्वेस्ट करती है, क्या अपने सीईओ से बात करना कि वो रिपेयरमैन के लिए एक सेफ्टी वाली ड्रेस का अरेंजमेंट करवा दे और साथ ही साथ सेफ्टी ग्लव्स भी, मैं चाहती हूँ कि मेरे हस्बैंड की सेफ्टी हो। यह सुनकर असिस्टेंट तुरंत ही हाँ कह देता है कि मैं प्रेसिडेंट से बात करूंगा। फिर सन जल्दी से अपने असिस्टेंट के साथ मिलकर एक्टिंग करता है कि उसे और भी चीजें रिपेयर करनी है। ऐसा बोलकर वो असिस्टेंट के साथ यहाँ से चला जाता है और जिया जल्दी से इन पार्सल को डिलीवर करने के बाद मीटिंग के लिए जाती है। तभी एक एम्प्लॉय यहाँ पर इसे बुली करने लगती है और वो इसकी सीट ही खींच लेती है, जिसकी वजह से जिया नीचे गिर जाती है। पर वो अपनी नहीं बल्कि इस ब्रेसलेट की फिक्र करते हुए देखती है कि कम से कम ये ठीक है। तभी जिया की कलीग उसका मजाक उड़ाने लग जाती है कि क्या उसकी शादी हो गई है और उसे ये गिफ्ट भी मिला है कि ये इतना महंगा ब्रेसलेट ऐसे तो उसके पास आ नहीं सकता। जिया भी सोचने लग जाती है कि क्या ये सच में महंगा है। जिया की कलीग उसके हस्बैंड की बुराई करने लगती है कि जरूर तुमने किसी गरीब बंदे के साथ शादी की होगी। जिया इन लोगों को चिल्लाती है कि तुम लोग मेरे हस्बैंड के बारे में कुछ भी मत बोलो। तभी यहाँ सुपरवाइजर आकर इन लोगों को चिल्लाता है कि प्रेसिडेंट यहाँ पे आने वाले हैं और तुम लोग यहाँ पर झगड़ा कर रहे हो। जिया अपनी कलीग के बारे में बताने लगती है कि वही उसके साथ झगड़ा कर रही थी। तो जिया की कलीग गुस्से में उसे नीचे गिरा देती है और जिया का ब्रेसलेट भी टूट जाता है। ये अपना ब्रेसलेट उठाने लगती है तो ये उसे उठाने भी नहीं देती और उसके हाथ पर पैर रख देती है। तभी यहाँ पर सन अपनी एंट्री मारता है और वो इस एम्प्लॉय को चिल्लाते हुए जल्दी से जिया को उठाता है। तो ये एम्प्लॉय तो सन को ही चिल्लाने लग जाती है कि तुम हो कौन, हमारी कंपनी में क्या कर रहे हो। तो असिस्टेंट इसे चिल्लाकर बताने वाला होता है कि वो इस कंपनी का सीईओ है। इतने में सन जल्दी से कह देता है कि वो इस कंपनी का चीफ रिपेयरमैन है। ऐसा बोलते हुए वो अपने असिस्टेंट को इशारा करता है। तो असिस्टेंट एम्प्लॉय को चिल्लाते हुए कहता है कि अगर तुम हमारी कंपनी के चीफ रिपेयरमैन के साथ ऐसे ट्रीट करोगी तो कंपनी में कुछ भी खराब हुआ तो उसे रिपेयर कौन करेगा। और फिर असिस्टेंट तुरंत ही इस एम्प्लॉय को फायर कर देता है और गार्ड्स उसे लेके चले जाते हैं। और फिर ये सुपरवाइजर को भी चिल्लाता है कि तुम्हारा मैनेजमेंट अच्छा नहीं है, इसलिए तुम्हारी हाफ ईयर की सैलरी कट हो रही है। और फिर सन के कहने पर असिस्टेंट मीटिंग कैंसिल करके सभी एम्प्लॉयज को यहाँ से जाने के लिए कहता है और फिर वो खुद यहाँ से नहीं जा रहा होता तो सन उसे बाहर जाने का इशारा करता है। फिर जिया सन से इस बारे में पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तो ये कहता है कि मुझे यहाँ पर मीटिंग रूम में कुछ रिपेयर करने के लिए बुलाया गया था, इसलिए मैं यहाँ पर आया। तो जिया कहती है कि अच्छा अब मुझे समझ आया कि हमारी मीटिंग क्यों कैंसिल हुई। फिर सन उसे अपना काम करने जाने के लिए कहता है और फिर वह अपने ऑफिस में बैठकर अपना काम कर रहा होता है। तभी असिस्टेंट पूछता है कि बॉस क्या आपकी वाइफ की पोजीशन चेंज कर दी जाए, तो सर मना करते हुए कहता है कि उसे बस एक ऑर्डिनरी एम्प्लॉय रहने दो, नहीं तो उसे मेरी आइडेंटिटी के बारे में पता लग जाएगा। असिस्टेंट सोचता है कि मैं ऐसा नहीं होने दे सकता क्योंकि ओल्ड मैडम को फाइनली कोई डॉटर इन लॉ मिली है और अगर उन्हें कंपनी में बुली किया गया तो फिर वो मेरी सैलरी कट कर देंगी। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जिया सभी एम्प्लॉयज के लिए कॉफी लेकर आ रही होती है। तभी से यहाँ पर असिस्टेंट मिल जाता है और वो इसे सारे कॉफी के पैसे रीपे कर देता है और उसे समझाता है कि उसे ये सब अपने पैसों से लाने की जरूरत नहीं है। फिर जिया तो बहुत ही खुश हो जाती है और फिर तभी यहाँ पर जिया को उसके क्लासमेट की कॉल आती है और वो जिया को क्लास रियूनियन पार्टी के लिए बुला रही होती है और कहती है कि वो इतने सालों से सिंगल है तो शायद उसे कोई बंदा जिसे वो डेट करे। तो जिया बता देती है कि एक्चुअली मेरी शादी हो चुकी है। इसके बाद जिया अपनी क्लास यूनियन पार्टी के लिए पहुंचती है और इसकी फ्रेंड उससे पूछती है कि आखिर तुम्हारी शादी किसके साथ हुई है, कहीं तुमने उस ओल्ड रिच मैन के साथ शादी तो नहीं कर ली। जिया कहती है कि बिल्कुल भी नहीं, मैंने जिससे शादी की हूँ मैं उसे अभी ज्यादा जानती नहीं हूँ और वो बस एक ऑर्डिनरी पर्सन है और उसकी सैलरी भी ज्यादा नहीं है, लेकिन कम से कम वो बहुत ही अच्छा है। यह सुनकर जिया की फ्रेंड से कहने लगती है कि सब तुम्हारे एक्स बॉयफ्रेंड की गलती है, अगर उसने तुम्हारे टफ टाइम में तुम्हें छोड़ा ना होता तो आज ये सब नहीं होता। जिया कहती है कि ये सब छोड़ो, हम लोग पार्टी के लिए चलते हैं। तभी जिया जैसे यहाँ पर एक वेट्रेस को देखती है तो उसे याद आता है कि उसने भी यहाँ पर वेट्रेस की जॉब कर चुकी है और एक बार एक्चुअली उसे किसी ने ड्रग दे दिया था और उसने किसी के साथ नाइट स्पेंड कर ली थी, पर जिया को उस बारे में ठीक से कुछ याद ही नहीं होता। वो अपने फ्रेंड से इस बारे में पूछती है कि क्या मैंने कभी यहाँ पर वेट्रेस की जॉब कर चुकी हूँ, तो उसकी फ्रेंड कहती है कि बिल्कुल भी नहीं, और वो सोचती है कि वो जिया के अच्छे के लिए उसे सच नहीं बताएगी। फिर ये दोनों भी पार्टी में आ जाते हैं और यहाँ पर जिया अपने एक्स बॉयफ्रेंड हान को देखकर शौक हो जाती है कि वो भी यहाँ पर आया हुआ है। जिया की फ्रेंड पूछती है कि उसने तो हान को यहाँ पर नहीं इनवाइट करा था, तो वह यहाँ पर क्यों आया? तो वो वे बताती है कि अब वो उसका हस्बैंड बन चुका है, इसलिए उसने यहाँ पर उसे लेकर आई है। वह जिया को थैंक्स कहती है कि वह उसकी लाइफ से चली गई। तभी हान से वह मिल पाई। वह तो यहाँ पर जिया का मजाक उड़ा रही होती है और उससे पूछती है कि वह किस कंपनी में काम करती है और उसकी शादी हुई या नहीं। जैसे जिया बताती है कि उसकी शादी हो चुकी है तो वे वे कहती है कि फिर तो तुम अपने हस्बैंड को भी यहाँ पर बुलाओ, हम भी उसे देखना चाहते हैं। तो जिया भी बहाना बनाते हुए कहती है कि मैं अपना फोन घर पे भूल गई हूँ, इसलिए आज रहने देते हैं। तभी जिया को सन का कॉल आने लगता है और फोन की रिंग की आवाज सुनकर ये सभी हंसने लगते हैं कि तुम तो बोल रही थी कि तुम फोन नहीं लाई हो। फिर जिया जल्दी से साइड जाकर सन से कॉल पे बात करती है और कहती है कि मैं थोड़ी देर में घर आ जाऊंगी। तभी वे भी इसका कॉल लेकर सन से कहती है कि तुम जिया के हस्बैंड बात कर रहे हो ना, देखो यहाँ पर क्लास रियूनियन पार्टी चल रही है तो तुम भी यहाँ पर आ जाओ। और फिर वे वे सन से बात करने के बाद जिया को उसका फोन वापस करती है। तो जिया भी अपना बदला निकालने के लिए कहती है कि तुमने कैसा गंदा फाउंडेशन लगाई थी, मेरा पूरा फोन ही गंदा कर दी तुमने। तभी हान कहने लगता है कि लगता है तुम्हारा और तुम्हारे हस्बैंड का रिलेशन बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। वे भी कहती है कि ये तो नॉर्मल है ना, और वो इसकी लुक्स की मजाक उड़ाने लगती है। फिर जिया को भी बहुत ही गुस्सा आता है और वो इसके ऊपर वाइन फेंक के मारती है। फिर वे तो और ही गुस्से में इसके सर पे मारने जा रही होती है। तभी यहाँ पर सन आ जाता है और वो चिल्लाता है कि अगर तुमने मेरी वाइफ को जरा सी भी चोट पहुंचा दी होती ना तो अभी तुम जेल में होती। तभी यहाँ सन को देखकर सभी क्लासमेट्स बातें करने लगते हैं कि जिया का हस्बैंड तो इतना ज्यादा हैंडसम है। जिया की फ्रेंड भी कहने लगती है कि ये तो हान से भी ज्यादा अच्छा दिखता है। तो हान कहता है कि सिर्फ हैंडसम होने का क्या फायदा है, तो गरीब ही ना। तो सन कहता है कि आज की डिनर मेरी तरफ से है। तो वे उसे कहने लगती है कि ज्यादा रिच बनने की कोशिश मत करो, और हाँ तुम भूल कैसे सकते हो, वे तुम्हारी वाइफ ने मेरे ऊपर वाइन फेंकी है और इसकी वजह से जो मेरे कपड़े खराब हो गए हैं ना, इसके पैसे तुम लोग कभी भी अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि मेरे कपड़े पूरे वन मिलियन के हैं। तो सन अपना कार्ड देते हुए कहते हैं कि ये लो, इसे पे कर लो। तो वे भी उसका मजाक उड़ाने लगती है कि क्या पता इसके अंदर बिल्कुल भी पैसे नहीं होंगे। तो सन कहता है कि बिना ये चेक करे तुम कैसे कर सकती हो। जिया तो सन को मना करने लगती है कि तुम ये सब मत करो, पर वो कहता है कि तुम मुझ पे बिलीव रखो। फिर जब यहाँ पर वेट्रेस कार्ड स्वाइप करती है तो कार्ड तो पहचान में नहीं आता। फिर ये सभी तो जिया और सन के ऊपर हंसने लगते हैं। दूसरी तरफ होटल मैनेजर को पता लगता है कि यहाँ पर कोई वीआईपी कार्ड स्वाइप किया गया था। फिर वे यहाँ पर जिया से कहती है कि अब वो यह शर्त हार गई है तो उसे इन लोगों से माफी मांगनी पड़ेगी। उसने उसके ऊपर वाइन फेंकी। फिर यहाँ पर माफी मांगने जा रही होती है और ये लोग हंसते हुए इसका वीडियो बना रहे होते हैं। तभी यहाँ पर होटल का मैनेजर आ जाता है और पूछता है कि आखिर अभी किसने कार्ड स्वाइप किया था। वो सोचती है कि अभी जिया के हस्बैंड ने यह फेक कार्ड स्वाइप किया था, इसलिए मैनेजर यहाँ पे लाने के लिए आए। फिर ये मैनेजर को बताने लगती है कि यही वो पर्सन है, उनको मैं आपके लिए इसे यहाँ से निकालती हूँ। और यहाँ मैनेजर तो सन से माफी मांगने लगता है कि आप हमारे होटल के इम्पोर्टेंट गेस्ट है और हमारी गलती की वजह से यह सब हुआ है, तो हमें आपसे माफी मांग रहे हैं। यह देखकर जिया सोचती है कि लगता है मैनेजर को गलत फहमी हो गई है। सन भी साथ में एक्टिंग कर रहा है। मैनेजर कहता है कि क्योंकि वो यहाँ का वीआईपी गेस्ट है इसलिए उसे यहाँ की बिल करने की जरूरत नहीं है, और क्योंकि वो इतने इम्पोर्टेंट गेस्ट है इसलिए लोग वहाँ तक उसे छोड़ने का भी कह रहे होते हैं। जिया तो कहती है कि रहने दो, हम लोग खुद चले जाएंगे। और फिर वो जल्दी से सन का हाथ पकड़ के उसे बाहर ले आती है और कहती है कि अच्छा हुआ वो लोग हमारा पीछा नहीं कर रहे, हम लोग बच गए। सन कहता है कि आखिर तुम किसकी फिक्र कर रही हो? तो जिया कहती है कि ऑफकोर्स तुम्हारी, तुम फेक कार्ड को रियल बनाने की एक्टिंग कर रहे थे, इसे तुम्हें जेल हो सकती थी, लेकिन मुझे समझ नहीं आया कि आखिर होटल मैनेजर को गलतफहमी कैसे हुई, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हारा कार्ड असली है। सन कहता है कि आखिर मेरा कार्ड असली कैसे हो सकता है, जरूर किसी और गेस्ट ने स्वाइप किया होगा और होटल मैनेजर को गलतफहमी हो गई कि वो मैं हूँ। तो जिया कहती है कि फिर तो तुम्हें इतना प्रिटेंड करने की एक्टिंग नहीं करनी चाहिए थी, हमें रिच बनने की जरूरत नहीं है, हम जैसे वैसे ठीक है। तभी सन के हाथ में चोट देकर जिया जल्दी से उसके लिए बैंडेज लाने जाती है। तभी वे यहाँ पर आकर सन से कहती है कि मैंने तुम लोगों की सारी बातें सुन ली, तुम लोगों का कार्ड कोई असली नहीं था बल्कि फेक था, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि तुम लोगों की वजह से मैं फ्री डिनर करने को मिला, इसलिए मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताती हूँ। कॉलेज टाइम में तुम्हारी वाइफ प्रेग्नेंट हो गई थी, ऐसा बोलकर यहाँ से वो चली जाती है। जिया यहाँ पर आकर सन को बैंडेज लगाने लगती है और फिर वो उसे कहती है कि चलो मैं तुम्हें एक मजेदार जगह लेके चलती हूँ। वो इसे सेल्स पर लगी बाजी खरीदने के लिए लेकर आती है और टाइम शुरू होते ही वो जल्दी से भीड़ में घुसकर बाजी लेने लगती है और सन से पूछती है कि बहुत ही मजा आया ना? तो सन कहता है कि हाँ आया। अभी भीड़ के धक्के की वजह से ये दोनों एकदम ही क्लोज आ जाते हैं और एक्सीडेंटली इन लोगों की किस हो जाती है। तभी यहाँ पर सन को विवेक की बात याद आती है जो उसने इससे बात की थी जब जिया कॉलेज में थी तब वो प्रेग्नेंट हो गई थी। इस बारे में सोचकर सन सोचता है कि हमारे बीच में वैसे भी कॉन्ट्रैक्ट रिलेशन है, तो आखिर मैं इसके पास्ट के बारे में क्यों सोच रहा हूँ। फिर इसके बाद जिया बर्तन धो रही होती है और तभी उसे एक प्लेट गिर के टूट जाती है। वो जैसे उठाने जाती है तो उसके हाथ में चोट भी लग जाती है। ये देखकर सन कहता है कि तुम कितनी केयरलेस हो, इससे अच्छा रहेगा कि तुम डिश वॉशर ले लो। तो जिया कहती है कि लेकिन डिश वॉशर बहुत ही महंगा होता है। सन कहता है कि तुम बस मुझे लिंक सेंड कर देना, मैं खरीदूंगा। तो जिया कहती है कि नहीं, मैं तुम्हें नहीं तुम्हारी मोम को सेंड करूंगी, मुझे पक्का यकीन है कि तुम्हारी मोम डिस्काउंट दिलाने में हेल्प कर देगी। तो सेन उसे हाँ कह देता है कि ठीक है, मैं तुम्हें अपनी मोम का कॉन्टेक्ट सेंड करता हूँ। फिर इसके बाद जिया सन की मोम को मैसेज कर रही होती है कि आंटी प्लीज आप मेरे डिस्काउंट करवाने में हेल्प करवा दो। तो जिया तो सन की मोम की जगह सन से ही चैट पर बात कर रही होती है और वो ओके लिख देता है। फिर जिया बहुत ही खुश होकर सन को थैंक यू मैसेज कर देती है। फिर सन अपने असिस्टेंट को कॉल करके डिश वॉश खरीदने का काम दे देता है और उसे जिया के बारे में इन्वेस्टिगेशन भी करने के लिए कहता है कि कॉलेज टाइम में क्या हुआ था। फिर जिया को भी यहाँ पर मैसेज आ जाता है कि उसे बहुत ही कम पैसों में डिश वॉशर मिल जाएगा। वह बहुत ही खुश होती है कि सन की मोम ने उसे कितना ज्यादा डिस्काउंट दिलवा दिया। फिर नेक्स्ट डे जिया अपनी कंपनी में होती है और वह इस बारे में सोच रही होती है कि उसने अपना ट्रांसफर एप्लीकेशन अप्लाई करी है पर अभी तक अप्रूव क्यों नहीं हुआ। अभी एक एम्प्लॉय उसे आकर बताती है कि मैनेजर इसे बुला रहा है। फिर जिया अपने मैनेजर से मिलती है तो वो इसे कहता है कि तुम यहाँ पर नए एम्प्लॉय हो और तुम्हारे पास तो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट भी नहीं है, तुमने सोचा भी कैसे कि तुम्हें ट्रांसफर मिलेगा, तुम्हारी तो कंपनी में अटेंडेंस भी प्रॉपर नहीं है और उस दिन तुम लेट भी हो गई थी, इसलिए मैं तुम्हारा ट्रांसफर ऐसे अप्रूव नहीं करूंगा। लेकिन हाँ, ये चीज इम्पॉसिबल भी नहीं है, तुम अगर मुझे अच्छे से सर्व करो तो मैं इस बारे में सोच सकता हूँ। ऐसा बोलकर मैनेजर जिया का हाथ पकड़ने लगता है। वो इसे दूर करती है और कहती है कि अगर ऐसी बात है तो मुझे इस कंपनी में रहना ही नहीं है। पर मैनेजर जिया को यहाँ से जाने नहीं देता और उसे रेस करने की कोशिश करता है और कहता है कि तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता। तभी इतने में यहाँ पर सन आ जाता है और वो उसे मारते हुए जिया को बचाता है और इसे चिल्लाता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी वाइफ को टच करने की, और वो इसे फिर से खूब मारने लगता है। तो जिया इसे रोकती है और कहती है कि फाइटिंग मत करो। फिर सन अपने सिक्योरिटी गार्ड को यहाँ पर बुलाता है और गार्ड्स यहाँ पर आते ही सन को रिस्पेक्ट देते हुए उसे प्रेसिडेंट बोलने वाले होते हैं। तो सन जल्दी से उन्हें इशारा करता है और उन्हें कहता है कि वो मैनेजर को यहाँ से कंपनी से बाहर निकाल दे। फिर गार्ड्स के यहाँ से जाती ही जिया सन से इस बारे में पूछने लगती है कि आखिर वो सभी तुम्हें इतना रिस्पेक्ट क्यों दे रहे थे। सन बहाना बनाते हुए कहता है कि मैं इस कंपनी का चीफ रिपेयरमैन हूँ और वो सभी सिक्योरिटी गार्ड थे, तो हम सभी यहाँ पर सेम वर्कर है, तो हम एक दूसरे को फ्रेंडशिप और यूनिटी के साथ ट्रीट करते हैं। तो जिया इसकी बातों पर बिलीव कर लेती है और सन उसे चेक करने लगता है कि कहीं उसे कोई चोट तो नहीं आई। फिर इसके बाद सन अपने ऑफिस में आता है और वो अपने असिस्टेंट को ऑर्डर देता है कि वह जिया को प्रमोट कर दे और इसे कोई हायर पोजीशन वाली जॉब दे दे ताकि उसे कोई और बुली ना कर सके। तो असिस्टेंट सजेस्ट करता है कि बॉस आप अपनी वाइफ को अपने असिस्टेंट बना लो। तो सन कहता है कि तुम पहले से मेरे पास असिस्टेंट के तौर पर हो। तो असिस्टेंट कहता है कि बॉस आपकी वाइफ के कॉलेज के मार्क्स बहुत ही अच्छे हैं, तो भी पता नहीं आखिर वो ग्रेजुएट क्यों नहीं हुई, इसलिए मुझे लगता है कि आपको उन्हें अपनी असिस्टेंट बनाना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपनी वाइफ को कोई और पोजीशन भी देंगे तो भी उन्हें लोग बुली करेंगे। तो सन कहता है कि कॉलेज से मुझे याद आया कि मैंने तुम्हें अपनी वाइफ के कॉलेज टाइम के बारे में इन्वेस्टिगेट करने के लिए बोला था। तो असिस्टेंट कहता है कि बॉस मैं आपका असिस्टेंट हूँ, ना ही कोई डिटेक्टिव, और वैसे भी मेरे पास ऐसे ही बहुत से काम है तो मैं वह काम कब करूँगा। लेकिन अगर आपको फिर भी अपनी वाइफ के कॉलेज टाइम के बारे में जानना है तो आप उसे डायरेक्टली पूछ लो। फिर ये सब बोलकर असिस्टेंट अपने मन में सोचता है कि मैं बॉस को उनकी वाइफ की प्रेगनेंसी के बारे में नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि ओल्ड मैडम को फाइनली अपनी डॉटर इन लॉ मिली है, तो मुझे नहीं लगता कि वो ऐसा चाहेंगी। मुझे तो उल्टा प्रेसिडेंट की हेल्प करनी होगी उनकी और उनकी वाइफ के रिलेशन अच्छे करने के लिए। फिर सन जिया को अपने असिस्टेंट बनाने के लिए मान जाता है और वो इसे कहता है कि लेकिन जिया को मेरी आइडेंटिटी के बारे में अभी नहीं पता लगना चाहिए। फिर इसके बाद हम जिया को देखते हैं जो कि बहुत ही अपसेट होती है कि वो अपनी जॉब ट्रांसफर नहीं करवा पाएगी। तभी असिस्टेंट यहाँ पर आकर सभी एम्प्लॉयज को बताता है कि सीईओ को एक और असिस्टेंट की जरूरत है और यहाँ पर जिया बहुत ही अच्छे से काम कर रही है, इसलिए वो जिया को अपनी सेकंड असिस्टेंट बना रहे हैं। और फिर असिस्टेंट जिया को अपने साथ ऑफिस में ले आता है और उससे कहता है कि अब जाकर आप बॉस से बात कर लो, मैं अपना कुछ काम करने जा रहा हूँ। फिर जिया यहाँ अंदर आने के बाद देखती है कि यहाँ पर तो कोई भी नहीं है। वो सोचती है कि आखिर सीईओ कहाँ पर है। सन तो यहाँ पर स्क्रीन के पीछे बैठा होता है और वो जिया को आवाज देता है तो जिया कहती है कि मेरे हस्बैंड की आवाज कहाँ से आई। फिर जिया यहाँ सन को पीछे से बैठा हुआ देखकर कहती है कि सॉरी बॉस, मुझे लगा कि मेरे हस्बैंड यहाँ पर है, आपकी आवाज उससे मिलती है। तो सन कहता है कि मेरे बारे में ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है और वो उससे कहता है कि तुम आगे मत बढ़ो और यहाँ स्क्रीन के पास आने की जरूरत नहीं है। तो जिया पूछने लगती है कि बॉस आखिर ऐसा क्यों? तो सन कहता है कि इतने सवाल मत पूछो और वहाँ पर जो सीट दिख रही है तुम्हें वहीं पर बैठ के काम करना है। फिर जिया चुपचाप यहीं पर बैठ जाती है और वो सन से पूछती है कि बॉस आप अपनी ऑफिस चेयर छोड़कर वहाँ स्क्रीन के पीछे क्यों बैठे हुए हो? सन कहता है कि यहाँ पर मुझे काम करने की इंस्पिरेशन मिलती है, तुम नहीं समझोगी। और फिर वो उसे एक स्पीच लिखने का काम दे देता है और जिया अपना काम शुरू करती है। फिर सन यहाँ पर झुककर जिया को काम करते हुए देखने लगता है और तभी उसका पैर टकरा जाता है। जिया ये आवाज सुनकर कहती है कि बॉस आपको क्या हुआ, क्या मैं आपको देखने आऊँ? सन कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, तुम उधर ही रहो और वैसे तुमने काफी काम कर लिया, अब तुम्हारी छुट्टी है। तुमने बताया था ना कि तुम्हारा हस्बैंड भी है तो तुम्हें घर पर जाना चाहिए। जिया बहुत ही खुश हो जाती है, बॉस कितने अच्छे हैं, इन्होंने मुझे टाइम पर छुट्टी दे दी है। फिर जिया के यहाँ से जाते ही सन भी जल्दी से बाहर आ जाता है और फिर वो जिया के साथ वो करते हुए घर जा रहा होता है। जिया इससे कह रही होती है कि बॉस कितने अच्छे हैं, उन्होंने मुझे टाइम पर छुट्टी दे दी और उन्होंने मेरी सैलरी भी बढ़ा दी, आखिर इतना अच्छा बॉस कहाँ मिलेगा। यह सब सुनकर सन सोचती है कि सच में इसे तो रिच लोग पसंद है। तो जिया कहती है कि लेकिन मुझे प्रेसिडेंट थोड़े से वियर्ड लगे, वो मुझे स्क्रीन के पीछे छुपकर बात कर रहे थे। सन कहता है कि मुझे तो ये चीज नॉर्मल लग रही है और वैसे तुम प्रेसिडेंट के बारे में जानने के लिए इतना क्यों क्यूरियस हो रही हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हें प्रेसिडेंट की वाइफ बनना चाहती हो। जिया कहती है कि तुम ये क्या बकवास कर रहे हो, आखिर मैं प्रेसिडेंट को क्यों पसंद करूंगी, मैं बस उन्हें अपना बॉस समझती हूँ और कुछ भी नहीं। पर सन को बिलीव ही नहीं हो रहा होता कि ऐसा कैसे। और जिया सोचती है कि आखिर ये इतना वियर्ड बिहेव क्यों कर रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये जेलस हो गया। फिर जिया सन के साथ घर चली जाती है। नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि जिया ऑफिस में होती है और सन स्क्रीन के पीछे बैठा होता है और वो जिया से पूछने लगता है कि मैंने तुम्हें ऑफिस के बाद किसी आदमी के साथ जाते हुए देखा था, तो क्या वो हमारा हस्बैंड था? वो इसे पूछता है कि क्या तुम अपने हस्बैंड से प्यार करती हो और तुम्हें क्या लगता है कि अगर तुम्हारे हस्बैंड मुझे कंपेयर किया जाए तो कौन सबसे बेटर है? तो जिया कहती है कि ऑफकोर्स बॉस आप सबसे बेस्ट हो, लेकिन हाँ मेरा हस्बैंड भी कोई कम नहीं है। फिर सन उसे और सवाल करने जा रहा होता है तो जिया जल्दी से बाथरूम जाने का बहाना बनाती है और फिर वो यहाँ से जाते हुए सोच रही होती है कि वो उसका दिमाग खराब हो गया है, आखिर ये मेरे हस्बैंड के साथ अपना कंपेयर क्यों कर रहे हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जिया और सन घर पे होते हैं और जिया यहाँ पर वॉश बेसिन की पाइप ठीक करने लगती है क्योंकि लीक हो रही थी। तभी सन यहाँ पर आकर इसकी हेल्प करने लगा और वो सोचता है कि वो इस तरीके से इसे अपनी मेन पावर दिखाएगा, पर यहाँ पर वो इसे इम्प्रेस करने की जगह पाइप को ही तोड़ देता है और फिर भीगने की वजह से सन को कोल्ड हो जाता है। यह इसकी फिक्र करते हुए इसे देखने आती है, तभी वो नींद में इसे हक कर लेता है और इसे जाने नहीं देता। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग जब सन की नींद खुलती है तो वो देखता है कि जिया उसके बाजू में लेटी हुई है। तभी सन को इस बारे में याद आने लगता है कि पाँच साल पहले वो कोई होटल में गया था और उसे किसी ने रख दिया था और उसने एक वेट्रेस के साथ नाइट स्पेंड किया था। इस बारे में याद करके सन सोचता है कि आखिर ये सपना था या फिर रियल। वो अपने असिस्टेंट को कॉल करके इस बारे में पूछता है कि क्या पाँच साल पहले वो कोई होटल गया था जहाँ पर उसने ड्रंक होने के बाद किसी के साथ नाइट स्पेंड की हो। असिस्टेंट पूछता है कि बॉस क्या आपको सब याद आ गया? तो सन कहता है कि मुझे कुछ याद नहीं आया, मैं तो तुम्हें पूछ रहा हूँ। तो असिस्टेंट इसे इस बारे में सच नहीं बताता। फिर सन उसे ऑर्डर देने लगता है कि आज वो कंपनी नहीं आएगा तो उसे जो स्पीच देनी है उसकी जगह वो जिया को यह मौका देना चाहता है ताकि वो स्पीच प्रेजेंट करे और ये उसकी तरफ से उसके लिए बर्थडे गिफ्ट होगा। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि कंपनी में प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रहा होता है और यहाँ पर असिस्टेंट जिया से कहता है कि आज की स्पीच वो प्रेजेंट करेगी क्योंकि बॉस को कोल्ड है और वो यहाँ पर नहीं आएंगे। जिया पहले तो बहुत ही ज्यादा नर्वस होती है पर फिर वो सभी के सामने बहुत ही अच्छे से प्रेजेंटेशन देती है। फिर नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि जिया ऑफिस में जाकर यहाँ पर सन के लिए कोल्ड की मेडिसिन लेकर आई होती है। वो सोचती है कि मैं बॉस को ये दूंगी तो वो मुझे बहुत ही खुश हो जाएंगे, पर तभी यहाँ पर जिया सन को देखकर शौक हो जाती है और उससे पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। सन भी इसे पूछता है कि तुम तो छुट्टी पर थी ना, और फिर वो जल्दी से बहाने बनाता है और कहता है कि मैं यहाँ सीईओ के ऑफिस में उनका कंप्यूटर ठीक करने के लिए आया था। फिर जिया उसकी बातों पर बिलीव कर लेती है और कहती है कि अब बॉस यहाँ पर नहीं है तो इसे तुम पी लो, तुम्हें भी कोल्ड है। सन कहता है कि अच्छा तो तुम बॉस की केयर करती हो और मेरी नहीं। जिया कहती है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इसे तो मैंने बाहर से मंगवाई हूँ और तुम्हारे लिए मैंने स्पेशल अपने हाथों से बनाई हूँ और वो घर पे है। फिर सन ये सुनकर खुश होता है और कहता है कि ये अच्छी बात है। फिर इसके बाद सन कार से कहीं जा रहा होता है और इसका असिस्टेंट उससे पूछता है कि बॉस आप कब तक अपनी वाइफ से अपनी आइडेंटिटी छुपाने वाले हैं, आप ऐसा करते हुए थके नहीं हो? तो सन कहता है कि हाँ थक तो गया हूँ। असिस्टेंट सोचता है कि बॉस को क्या खुद ही से जेलस होकर मजा आ रहा है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जिया अपने घर की तरफ जा रही होती है और तभी वह सामने से अपनी मोम डैड और भाई को आता हुआ देख लेती है और वो यह सोचकर बहुत ही खुश हो जाती है कि लगता है वो लोग उसका बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए आए हैं। पर जिया की मोम डैड तो उसे पैसे मांगने लग जाते हैं, बताते हैं कि उसके भाई की शादी होने वाली है तो उसकी ब्राइड प्राइस के लिए उसे पैसे देने होंगे। तो जिया अपने मोम डैड से कहती है कि उसके पास कोई पैसे नहीं है और वो इन लोगों को पैसे नहीं देगी। तो उसकी मोम जल्दी से उसका फर्श छीनने लग जाती है कि इसमें पैसे जरूर होंगे। तभी सन की मोम ये सब देख लेती है और वो यहाँ पर आकर इन लोगों को चिल्लाती है कि तुम लोग मेरी डॉटर इन लोग के साथ क्या कर रहे हो। वो इन लोगों को चिल्लाने लगी है कि आप लोग कैसे पेरेंट्स हैं जो अपनी बेटी को इस तरीके से ट्रीट कर रहे हैं। तो जिया की मोम डैड सन की मोम को दूर रहने के लिए कहते हैं उनकी फैमिली मैटर से। फिर सन की मोम तो तुरंत ही उसे कॉल करके यहाँ पर आने के लिए कहती है और बताती है कि तुम्हारी वाइफ और मुझे कुछ लोग बुली कर रहे हैं। फिर सन यहाँ पर अपनी एंट्री मारता है और वो जिया की मोम को चिल्लाता है कि तुम ही लोग मेरी वाइफ और मेरी मोम को बुली कर रहे थे।
अभी जिया उससे पूछने लगती है कि तुमने इतने सारे बंदों को कहाँ से लेकर आए हो, आखिर इनके पैसे कहाँ से दोगे? सन कहता है कि फिक्र मत करो, ये सारे मेरे क्लासमेट्स हैं। जिया की मम कहने लगती है कि तुम्ही ने मेरी बेटी से शादी करी है, इसलिए तुम्हें मुझे ब्राइड प्राइस देना होगा, हमें पूरे पाँच लाख चाहिए और उसके बिना हम लोग नहीं जाएंगे। तो जिया भी कह देती है कि वो उन्हें कोई भी पैसे नहीं देगी। और फिर सन के गार्ड जिया की मम डैड को ऐसे पकड़ के लेकर चले जाते हैं। और फिर जिया यहाँ पर सन को अपनी बोनस मनी दे रही होती है और कहती है कि इसे तुम अपने पास ही रखो, नहीं तो मेरे मम डैड उसे भी मुझसे मिलेंगे। आखिर तुम पूरे घर का कर्ज अकेले हैंडल कर रहे हो, तो आखिर में मैं इतना पैसे लेने कैसे दे सकती हूँ। तभी यहाँ पर उनकी मम उसे बात करने के लिए उसे साइड में लेकर जाती है और कहती है कि जिया के मॉम डैड बहुत ही ज्यादा खराब है और वो लोग पैसों के इतने लालची है, इसलिए हमें उन्हें अपनी आइडेंटिटी के बारे में बिल्कुल भी पता लगने नहीं देना है, नहीं तो वो लोग जिया को और परेशान करेंगे, इसलिए मैं भी तुम्हारी आइडेंटिटी छुपाने में हेल्प करूंगी। सन भी कहता है कि वो आप फिक्र मत करो, मैं जिया को कुछ भी होने नहीं दूंगा और उसका अच्छे से ख्याल रखूंगा। फिर घर आने के बाद सन और उसकी मॉम जिया को केक दिखाकर उसे बर्थडे सरप्राइज देते हैं। जिया तो बहुत ही ज्यादा हैप्पी हो जाती है किसी ने उसका इतना अच्छा बर्थडे सेलिब्रेट किया है। सन यहाँ पर जिया को बर्थडे गिफ्ट के तौर पर एक वॉच देता है जो कि जिया को बहुत ही पसंद आती है। नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि जिया जब कंपनी में होती है तो वो यहाँ पर बीवी को देखकर शौक हो जाती है कि वो भी अब इस कंपनी में एम्प्लॉय बन चुकी है। बीवी उसे बताती है कि वो इसकी सुपरवाइजर है। तो जिया उसे कहती है कि इसका कोई फायदा नहीं है क्योंकि मैं अब सीईओ की असिस्टेंट हूँ और तुम मुझे कंट्रोल नहीं कर सकती। सब बोलकर जिया भी इसे चिढ़ाते हुए चली जाती है। विवेक को बहुत ही गुस्सा आता है कि इसके पास तो कॉलेज का भी सर्टिफिकेट नहीं है, तो इसे आखिर कंपनी की सीईओ का असिस्टेंट की पोजीशन कैसे मिल गई। जरूर इसने अपना फेक रिज्यूमे बना के दिया होगा, तभी से यहाँ पर जॉब मिली है। फिर ये सभी के सामने जिया की बेइज्जती करने लगती है कि आखिर उसे यहाँ पर जॉब कैसे मिल सकती है जबकि उसके पास तो कॉलेज का सर्टिफिकेट है नहीं। जिया कहती है कि उसे यहाँ पर उसके काम के एक्सपीरियंस एबिलिटी की वजह से जॉब मिली है। तो विवेक से पूछती है कि फिर तुमने अपनी रिज्यूमे में पाँच साल पहले वाले एक्सपीरियंस को क्यों नहीं लिखा कि तुम एक होटल में वेटर्स की जॉब करने जाती थी और वहाँ पर तुमने किसी के साथ नाइट स्पेंड कर ली थी और यह मैं झूठ नहीं कर रही हूँ, सभी क्लासमेट ने भी मैं वहाँ पर देख लिया था। जिया अब सोचने लगती है कि शायद यह सच कह रही है क्योंकि पाँच साल पहले जो हुआ था उसके बारे में वह भूल चुकी है। वह कहती है कि तुम चुप क्यों हो गई, लगता है मैंने तुम्हारा सच सबको बता दी इसलिए तुम्हें डर लग रहा है। फिर जिया उसे कहती है कि तुम अपना काम करो और मुझे परेशान मत करो। ऐसा बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट में हम देखते हैं कि जिया अपने फ्रेंड से मिलने गई होती है और उसे इस बारे में फिर से पूछती है कि क्या पाँच साल पहले वो वेट्रेस की जॉब करने के लिए यूवी होटल गई थी। तो इसकी फ्रेंड पूछती है कि तुम्हें कुछ याद आया या फिर इसके बारे में किसी और ने कहा। तो जिया बताती है कि वेवी ने मुझे बताया। इसकी फ्रेंड कहती है कि देखो वो तुमसे झूठ कर रही है, एक्चुअली तुम यूवी होटल में पार्ट टाइम जॉब करने के लिए गई थी कि तुम्हें कॉलेज की फीस जमा करनी थी, लेकिन फिर अचानक से बीमार हो गई और तुम कॉलेज की फीस भी नहीं जमा कर पाई थी। फिर जिया वहीं होटल आ जाती है और सोचती है कि मैं वापस से यहाँ पर पार्ट टाइम जॉब करके ट्राई करती हूँ, शायद मुझे वो चीजें याद आ जाए जो पाँच साल पहले हुई थी और मैं भूल चुकी हूँ। तभी जिया का एक बॉयफ्रेंड यहाँ पर किसी और लड़की को लेकर होटल आया होता है और यह जिया को देखकर उसका मज़ाक उड़ाने लगा और कहता है कि क्यों ना तुम मेरे साथ नाइट स्पेंड कर लो। जिया से चिल्लाती है कि वो इसे दूर ही रहे। तो यह कहता है कि पाँच साल पहले तो तुमने मुझे कैसे चीट करी थी और उसी की वजह से मैंने तुमसे ब्रेकअप लिया था और तुम प्रेग्नेंट भी हो गई थी और इसी वजह से मेरी कितनी बेइज्जती हुई, मैंने तो तुम्हें टच भी नहीं किया था। तुम बताओ आखिर हमारे पास का बच्चा था। जिया कहती है कि मेरे बारे में क्या बकवास कर रहे हो। हान कहता है कि आखिर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो तुम मुझे बताओ कि तुम्हारा पेट पर जो निशान है वो कैसे आया। जिया कहती है कि मुझे कोई बीमारी हो गई थी और वो सर्जरी का निशान है। तो हान उसे कहता है कि आखिर तुम किस बात की एक्टिंग कर रही हो। तो जिया से चिल्लाती है कि अगर तुम मुझसे इतनी नफरत करते हो तो मुझे प्रोवोक क्यों किया और सोचो कि तुम्हारी वाइफ मेरी ही कंपनी में काम करती है और तुम यहाँ पर किसी और लड़की के साथ हो। मैंने इस बारे में मुझे बता दिया तो तुम्हारा क्या होगा। ऐसा बोलकर इन लोगों की फ़ोटोज़ लेने की एक्टिंग करते हुए इन्हें डराने लगती है। हान पूछता है कि तुम क्या चाहती हो बोलो। तो ये कहती है कि तुम मुझे अपनी सेंसिटिविटी दिखाओ। तो ये अपने आप को स्लैप मारता है और इसे माफ़ी माँगता है। तो फिर जिया मान जाती है। फिर हान यहाँ से इसी लड़की को लेकर चला जाता है और जिया इस बारे में सोचने लगती है कि क्या सच में मैं भी प्रेग्नेंट हुई थी और अगर ऐसा है तो मेरा बच्चा कहाँ पर है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सन भी इसी होटल में कुछ क्लाइंट्स के साथ आया होता है। तभी एक क्लाइंट इसे कंफर्म वाला बता देता है कि पाँच साल पहले भी वो लोग ऐसे यहाँ पर ड्रिंक करने गए थे और उसने किसी लड़की के साथ नाइट स्पेंड कर लिया था। सन ये सुनकर शौक होता है और इसे पूछता है कि वो लड़की कौन थी। तो यह क्लाइंट कहता है कि इस बारे में मुझे नहीं पता। अभी वेट्रेस ये सुन लेती है और वह बहुत ही खुश हो जाती है। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि जिया और सन जब कंपनी से घर आते हैं तो ये लोग देखते हैं कि पहले से ही कैंडल लाइट डिनर की प्रिपरेशन हो चुकी है। दोनों ही समझ जाते हैं कि सारी तैयारी सन की मोम ने करी है। फिर ये दोनों आराम से डिनर एंजॉय करने लगते हैं और जिया सन से कहने लगती है कि मुझे कभी कभी मेरे बॉस और तुम्हारी क्वालिटी सेम लगती है, तुम लोग एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा मिलते जुलते हो। कभी कभी तो मुझे लगता है कि कहीं तुम दोनों सेम पर्सन तो नहीं हो। सन कहता है कि आखिर मैं सीईओ कैसे हो सकता हूँ, तुम ही सोचो ना, अगर मैं सच में सीईओ होता तो क्या इस छोटे से गरीब घर में रहता। तो जिया कहती है कि हाँ तुम सही कह रहे हो, तुम्हारी बातों में पॉइंट है, ऐसी चीज़ें तो इस शॉर्ट ड्रामे में होती है और मुझे ये स्टोरी लाइन बिल्कुल पसंद नहीं है। आखिर इस सीईओ को गरीब बनने की एक्टिंग करने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा करना उस लड़की की फीलिंग्स के साथ खेलना है। ये बातें सुनकर डर जाता है और जिया कहती है कि मुझे रिच सीईओ से ज़्यादा तुम जैसा नोबल बंदा पसंद है जो कि तुम्हारी तरह मेहनत से काम करता हो और इतना हैंडसम भी हो। तभी वह सन के इतना पास आ जाती है कि सन इसे किस कर लेता है। यह देखकर जिया शौक हो जाती है। तो सन कहता है कि तुम डर गई तो फिर आखिर तुम हरकतें क्यों करती हो। जिया कहती है कि मैं क्यों डरूँगी, आखिर हम दोनों मैरिड कपल है। ऐसा बोलकर वो इसके चिक पर किस करने लगती है और फिर दोनों ही किस कर ही रहे होते हैं कि तभी यहाँ पर जिया को उसके मोबाइल पे मैसेज आता है। असिस्टेंट ने जिया को मैसेज किया होता है कि उसे प्रमोशन मिल गया है। ये मैसेज पढ़कर जिया बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है और नाचने लगती है। फिर सन बहुत ही अपसेट हो जाता है और अपने असिस्टेंट से पूछता है कि आखिर उसने इस वक्त पर जिया को प्रमोशन वाला मैसेज क्यों भेजा। फिर सन अपने असिस्टेंट से इस बारे में पूछ रहा होता है कि उसने जो उसे होटल के बारे में इन्वेस्टिगेट करने के लिए कहा था उसका क्या पता लगा। अभी यहाँ पर वही वेट्रेस आ जाती है और ये सन से कहती है कि वो वह लड़की है जिसके साथ उसने पाँच साल पहले नाइट स्पेंड की थी। सन उसे चिल्लाता है कि तुम यहाँ पर आकर ये क्या झूठ कर रही हो और वह अपनी गार्ड से कहकर इसे यहाँ से निकलवा देता है। अभी असिस्टेंट बताता है कि वो लड़की सच कह रही थी, आपको पाँच साल पहले किसी ने ड्रग दिया था और आपने किसी वेटर्स के साथ नाइट स्पेंड कर ली थी। सन कहता है कि मेरे साथ यह सब भी कुछ हुआ था, मुझे कुछ याद ही नहीं है। असिस्टेंट कहता है कि वो शायद उस ड्रग के इफ़ेक्ट की वजह से हुआ। फिर घर आने के बाद सन इस बारे में सोचकर बहुत ही परेशान होता है और वो जिया से बात भी नहीं करता। तो इसका ऐसा बिहेवियर देखकर जिया सोचती है कि आज ये इतना अजीब बिहेव क्यों कर रहा है। नेक्स्ट डे जिया सन को कोई गिफ्ट दे रही होती है और इसे लेकर सन उसे इस बारे में पूछता है कि क्या वो उसे पसंद करती है या कहती है कि बॉस मैं आपको क्यों पसंद करूं, मैंने तो आपको देखा भी नहीं हूँ और पहली बात तो ये कि मैं मैरिड हूँ। सन उसे पूछता है कि क्या तुम अपने हस्बैंड से प्यार करती हो। ये सवाल सुनकर जिया चुप हो जाती है और वह कोई जवाब दे ही नहीं पाती। फिर जिया अपने फ्रेंड से मिलकर उसे सारी चीजों के बारे में बताती है और कहती है कि उसे अभी खुद भी नहीं पता कि वो अपने हस्बैंड को लाइक करती है या नहीं। जिया कहती है कि उसने भी उसने भी तो मुझे अपने मोम की वजह से शादी की है, तो मैं भी तो, तो मैं भी सोच रही हूँ कि वो मुझे लाइक करता है या नहीं। नेक्स्ट सीन में सन की मोम जिया और सन को अपना मेडिकल चेकअप कराने के लिए बोलती है ताकि पता चले कि आखिर अभी तक जिया प्रेग्नेंट क्यों नहीं हो रही है। फिर ये दोनों घर आ जाते हैं और नेक्स्ट डे मूवी देखने का डिसाइड करते हैं। तब यहाँ पर सन को ढूंढते हुए वही वेटर्स आ जाती है और वो इससे इतना क्लोज बातें करने लगती है तो जिया बहुत ही जेलस होकर घर छोड़कर अकेले बाहर चली जाती है। तभी जिया को डॉक्टर की कॉल आती है और वो इसे मेडिकल चेकअप का रिजल्ट बताती है कि कभी प्रेग्नेंट नहीं हो सकती है। तो जिया ये जानकर बहुत ही अपसेट होती है। भी यहाँ पर सन आ जाता है। जिया उसे चिल्लाती है कि इसकी लाइफ में पहले से ही कोई और लड़की है, इसलिए अब उन्हें डिवोर्स ले लेना चाहिए। ये सब बोलकर जिया वहाँ से चली जाती है। फिर सन बहुत ही अपसेट हो जाता है और वो बाहर में आके ड्रिंक करने लगता है, पर फिर भी सन हार नहीं मानता और वो नेक्स्ट डे फिर से जिया को मनाने की कोशिश करता है, पर जिया नहीं मानती है और उसे बताने लगती है कि वो बहुत ही कर्ले पर्सन है और उसके लिए वह सही नहीं है। वह बताती है कि वह कभी प्रेग्नेंट भी हुई थी, लेकिन उसे इस बारे में कुछ नहीं पता कि उसका क्या बच्चा भी था और वह बता देती है कि वो कभी प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। जिया कहती है कि मेरी पास्ट की नहीं पड़ी तो क्या हुआ, मुझे तो पड़ी है, तुम्हारी लाइफ में पहले से ही कोई और लड़की है, इसलिए तुम मुझे परेशान मत करो। ऐसा बोलकर जिया यहाँ से चली जाती है और हम देखते हैं कि जिया का भाई उसे किडनैप कर लेता है क्योंकि उसे सन के बारे में सच पता लग गया है कि वो बहुत ही अमीर है, इसलिए वो उसे यहाँ पर बुलाकर उसे पैसे मांग रहा होता है और उसे धमकी देता है कि अगर वो उसे पैसे नहीं देगा तो वो जिया को मार देगा। जिया अपने भाई को समझाने लगती है कि मैं ये सब करके कोई फायदा नहीं है क्योंकि मेरा हस्बैंड कोई रिच नहीं है और ना ही वह कोई सीईओ है। तो जिया का भाई उसे चिल्लाता है कि तुम उसे झूठ क्यों कर रही हो, मुझे सब पता है। सेन उसे पैसे देने के लिए मान भी जाता है और जिया का भाई फिर भी उसे चोट पहुंचा देता है। फिर इसके बाद इसके भाई को तो पुलिस अरेस्ट करके लेके जाती है और सेन जिया को लेकर हॉस्पिटल आता है। जिया की सर्जरी सक्सेसफुल हो जाती है पर अभी भी उसे होश नहीं आया था। तभी यहाँ पर डॉक्टर से बात कर रहा होता है और इसे एक डॉक्टर से बात करके इस बारे में पता लगता है कि जिया यहाँ पर पहले भी अपना इलाज करवाने आ चुकी है और डॉक्टर से गलती हो गई थी और जिया की रिपोर्ट चेंज हो गई थी और डॉक्टर को लगा कि जिया प्रेग्नेंट है, इसीलिए उसकी उन्होंने गलत सर्जरी कर दी थी और डॉक्टर की गलती की वजह से जिया कभी प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। इस बारे में जानकर सन डॉक्टर को चिल्लाता है और उसका लाइसेंस बैन करवा देता है। फिर इसके बाद जिया को भी होश आ जाता है और सन उसे बताने लगता है कि वो उसकी कितनी ज्यादा फिक्र कर रहा था। फिर सेन उसे इस बारे में बता देता है कि सब डॉक्टर की वजह से उसके साथ हुआ था। वो उसे कहता है कि वो प्रेग्नेंट नहीं हो सकती तो क्या हुआ, वो हमेशा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहना चाहता है और उसका ख्याल रखना चाहता है क्योंकि वो उसे बहुत ही पसंद करता है। जिया भी मान जाती है कि अगर उसे इस बात से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो उसे भी सन के साथ उसे रहना चाहिए। फिर सन जिया को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करवा के घर लेके जा रहा होता है। तभी यहाँ पर वही वेट्रेस लड़की फिर से सन को परेशान करने आ जाती है। जिया उसे कहती है कि अभी तक तुमने अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करे। सन उसे समझाता है कि उसे पूरा शक है कि वो लड़की सब झूठ कर रही है। फिर जिया और सन उसी होटल जाकर इस बारे में इन्वेस्टिगेट करते हैं और उन्हें इस बारे में पता लगता है कि असल में उस दिन किसी ने इन दोनों को ही ड्रग दे दिया था और दोनों ही साथ नाइट स्पेंड कर रहे थे। उस वेट्रेस लड़की को तो गार्ड से यहाँ से पकड़ ले जाते हैं क्योंकि वो इतना सब झूठ कह रही थी और वो इन दोनों को अलग करने के लिए इन लोगों की डिवोर्स प्लानिंग कर रही थी। इसके बाद सन जिया को प्रपोज करता है और उसे बताता है कि वो उसे कितना प्यार करता है। वो उसे कहता है कि उसने आज शुरू से लेकर उसे सब कुछ झूठ बोला था, उसकी आइडेंटिटी के बारे में, उसकी सैलरी के बारे में, पर फिर उसे धीरे धीरे जिया से प्यार हो गया। फिर जिया तो उसके झूठ के लिए इसे माफ कर देती है और इसे रिंग पहनाने का कहती है और इसी के साथ इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग यहाँ पर होती है।